Hello friends, welcome to our channel Learn Stock Charts To Earn. दोस्तों आज की वीडियो में हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका अगर हम बेसिक ट्रेंड देखते तो अच्छे खासे अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है, हायर टॉप हायर बॉटम बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है। उसे हम स्विंग हाई और स्विंग लो भी कह सकते हैं। रिसेंटली कुछ दिन पहले स्विंग लो पे स्टॉक ने एक रिवर्सल का इंडिकेशन दिया है और आज के दिन में देखेंगे तो हमें एक अच्छा खासा पैटर्न ब्रेकआउट चार्ट पे बनता हुआ दिख रहा है। darvas box पे हम इंसर्ट करेंगे और उसके हिसाब से भी देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक कीजिएगा, एक शॉर्ट वीडियो ओपन हो जाएगा, वहाँ से आपको रिस्पेक्टिव इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे स्टॉक सिलेक्शन के लिए और अभी जो भी हम स्टॉक का एनालिसिस करने वाले हैं उसके लिए जो भी डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल का हमने इस्तेमाल किया है वो है एडलविस का टी एक्स थ्री का डेस्कटॉप ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर। दोस्तों अगर आपको एडलविस में डीमैट या ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आज के दिन के लिए हमने जो भी स्टॉक का सिलेक्शन किया है उसका नाम है ONGC। तो ONGC का हमने डेली कैंडलस्टिक चार्ट यहाँ पे ओपन किया। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे स्टॉक का नाम देखने में दिक्कत आ रही होगी तो वीडियो के टाइटल में आप स्टॉक का नाम देख सकते हैं। अभी ट्रेंड के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ से अगर हम देख लेते तो आपको दिखेगा कि स्टॉक अच्छे खासे अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है और ये ट्रेंड लाइन जो भी हमने मार्कआउट की है वहाँ पे इस तरह से स्विंग लो बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है। और कुछ दिन पहले यहाँ पे स्विंग लो बना दिया था और उसमें अपर साइड में मूवमेंट आ रही थी। और यहाँ पे भी अगर छोटे स्विंग हम कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे एक स्विंग लो बना दिया और फिर अभी उसमें अपर साइड में मूवमेंट आ रही है। तो इस तरह से स्विंग के हिसाब से और ट्रेंड के हिसाब से हमें इसमें प्राइस एक्शन नजर आ रही है। अभी अगर हम देखेंगे तो अगर ऊपर वाली भी ट्रेंड लाइन हम इस तरह से मार्कआउट करते हैं तो ये रीजन में स्टॉक इस तरह से ट्रेड करा। अभी मैं थोड़ा इसका दायरा शिफ्ट कर लेता हूँ ये। तो अगर आप यहाँ से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इस तरह से ये ट्रेंड लाइन, जो भी हमने दो ट्रेंड लाइन मार्कआउट किए हैं तो ये ट्रेंड लाइन के अंदर की जो भी रीजन है उसके अंदर ये ट्रेड कर रहा है। आगे जाकर ये रीजन को ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली हम उसमें और भी अपर साइड की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मैं और एक पैटर्न आपको मार्कआउट करके बताता हूँ जो कि इस तरह से हम एक ट्रेंड लाइन मार्कआउट करते हैं ये लेवल से, और नीचे वाली ट्रेंड लाइन जो भी हमने मार्कआउट की उसे हम कंसिडर कर लेते हैं। और इतना अगर हम पैटर्न देखेंगे, अभी मैं ड्रॉ करके भी आपको बता देता हूँ, तो ये जो पैटर्न इस तरह से यहाँ पे हमें दिख रहा है इसे हम ट्रायंगुलर पैटर्न भी कह सकते हैं। तो ये ट्रायंगल के अंदर ये ट्रेड कर रहा है और आज के दिन में हमें ये कैंडल ब्रेकआउट देती हुई दिख रही है। वॉल्यूम भी हमें अच्छा खासा बनता हुआ दिख रहा है। तो ये पैटर्न के हिसाब से हो गया, ब्रेकआउट के हिसाब से हो गया। दोस्तों अभी हम फाइनली इस पे darvas box इंसर्ट करते हैं और darvas box के हिसाब से देखेंगे तो ये जो darvas box, recent darvas box है उसकी अगर हम अपर रीजन देखते हैं तो ये अपर रीजन को ब्रेकआउट देता हुआ ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो darvas box के हिसाब से भी हमें इसमें प्राइस एक्शन नजर आ रही है। तो दोस्तों अगर आपको darvas box trading strategy के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो ऊपर आई बटन में मैं वो पर्टिकुलर वीडियो की लिंक डाल रहा हूँ, वहाँ से आप darvas box trading strategy के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब ये स्टॉक सिलेक्शन के पीछे का कुछ रीजन हो गया, अभी हम क्विकली देख लेते हैं। अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक में हमें ट्रेड करना हो तो हम किस तरह से कर सकते हैं। तो जो भी अभी करंट मार्केट प्राइस चल रही है उसके हिसाब से हम देखने की कोशिश करते हैं। तो 130 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है तो 130 के आसपास हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं।
मान लीजिए आज की कैंडल बहुत ही बड़ी और अच्छा खासा ऊपर जाकर ट्रेड कर रहा है तो रिस्क रिवॉर्ड उतना फेवरेबल मिलने की संभावना नहीं। तो मान लीजिए इसमें थोड़ा नीचे भी आता है, करेक्शन भी होता है, डाउनवर्ड साइड में भी आता है, तो डेफिनेटली हम इसमें एवरेज आउट कर सकते हैं। तो ये 130 के आसपास चला है तो ये हम कंसिडर कर लेते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि ऊपर जाकर ये ट्रेंड लाइन को, ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली हम इसे हायर टारगेट के लिए मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। तो स्टॉप लॉस हमारा रहेगा ये 117 का, तो 117 के नीचे अगर एक क्लोज आउट देता है तो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। इमीडिएट बेसिस पे पहला टारगेट हमारा रहेगा जो कि ये रिसेंट हाई है, जो कि 132 के आसपास, ये बहुत ही नज़दीक है। इसको अगर ब्रेकआउट देता है तो हम ये रिसेंट रेजिस्टेंस कंसिडर कर लेते हैं। तो ये 149 के आसपास है, तो 150 हम इसे कंसिडर कर लेते हैं। तो 150 के आसपास हमारा पहला टारगेट हो सकता है। अभी ये जो पहला टारगेट 132 का भी हमने देखा था, ये इमीडिएट बेसिस पे आ सकता है, तो इसे हम कंसिडर कर लेते हैं। इसको ब्रेकआउट देगा, ये ऊपर वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देगा तो डेफिनेटली 150 का हमारा अगला टारगेट रहेगा। और उसको अगर ब्रेकआउट देता है क्लोजिंग बेसिस पे तो डेफिनेटली हम इसको मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए हायर टारगेट के लिए by using trailing stop loss hold कर सकते हैं। तो इस तरह से रिस्पेक्टिव स्टॉक में हमें प्राइस एक्शन नजर आ रही है। अभी मेरी जो भी स्टडी रिस्पेक्टिव स्टॉक के ऊपर की मैंने आपके साथ शेयर की है, अभी मेरा ये वीडियो आप एज हेल्प इस्तेमाल कीजिएगा और आपकी जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है उसके साथ मर्ज करके आप आपका फर्दर डिसीजन ले सकते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है रिस्पेक्टिव वीडियो में हमने जो भी डिस्कस किया इससे आपको जरूर फायदा होगा। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो से फायदा होता है तो मेक श्योर आप हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और इसी तरह की वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों एज ए डिस्क्लेमर, इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।